Hello everyone, आज हम टॉर्ट के अंदर जिस टॉपिक पे केसेस डिस्कस करने वाले हैं उसका नाम है नर्वस शॉक। और इस टॉपिक के अंदर हम तीन केसेस को डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, Hambrook versus Stokes Bros, Hay और Bourhill versus Young and McLoughlin versus O'Brian. तो इस केस में हम पहला, इस वीडियो में हम पहला केस स्टार्ट करते हैं। पहला केस है हैम्ब्रुक वर्सेस स्टोक्स ब्रोस, ये 1924 का केस है। इस केस में क्या होता है कि एक जो विमेन होती है वो नर्वस शॉक से सफ़र करती है। तो ये सब कैसे होता है, वो औरत अपने बच्चों को स्कूल छोड़ के आ रही होती है, तो मतलब जहाँ से वो अपने बच्चों को छोड़ती है, स्कूल के अंदर नहीं, जहाँ पे वो छोड़ती है तो वहाँ से एक मोटर लोरी वाला जा रहा होता है और वो जैसे ही डाउन हिल नीचे की तरफ जाता है तो वैसे ही उसको सुनाई देता है कि वहाँ पे एक्सीडेंट हो गया। वहाँ पे उसके बच्चे भी थे और उसको ये सुनाई देता है कि एक बच्चे का एक्सीडेंट हो गया और उसको अपने बच्चों को लेके उसके मन में फियर हो जाता है, उनके लिए उसको टेंशन हो जाती है, जिसकी वजह से उसे नर्वस शॉक हो जाता है। तो यहाँ पे जो इस केस में कोर्ट ये कहते हैं कि डिफेंडेंट जो है इस केस में लाइबल है, डिफेंडेंट इस केस में लाइबल है क्योंकि डिफेंडेंट की नेग्लिजेंस की वजह से यहाँ पे एक्सीडेंट हुआ है। अब ये यहाँ पे जो विमेन है उसको यहाँ पे वो किस तरह से रिलेट कर रही है, क्योंकि उसके मन में यहाँ पे एक इंटरेक्शन, यहाँ पे एक कनेक्टिविटी थी कि उसको अपने लिए फियर नहीं था बट उस इंज-, उस एरिया में फियर था। वो एरिया जो था उसके लिमिट में था जहाँ पे उसको इंजरी अपने बच्चों के लिए थी कि उसके बच्चे को इंजरी हो गई है और यहाँ पे वो अपने बच्चों से बहुत ज़्यादा दूर नहीं थी और इस पूरे इंसिडेंस को वो खुद से उसको सुन पाई। तो यहाँ पे कोर्ट क्या करती है, कंपनसेशन को अलाउ कर देती है कि डिफेंडेंट यहाँ पे कंपनसेशन देने के लिए लाइबल है इस लेडी को जो नर्वस शॉक से सफ़र कर रही है। इसके बाद हमारा आज का दूसरा केस है हे और बॉरहेल वर्सेस यंग। ये केस जो है, ये केस भी पिछले केसेस केस की तरह ही है, तो बट दोनों केस इस केस में जो है थोड़ा सा अलग है। इसके बाद जो हम केस डिस्कस करेंगे वो केस पहले वाले केस की तरह है। ये तीनों ही केसेस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नर्वस शॉक से रिलेटेड। इसमें क्या होता है, एक मोटरसाइकिलिस्ट जो है, एक बच-, एक लड़का जो है वो मोटरसाइकिल चला रहा होता है, तो वो बहुत ही रश और नेग्लिजेंटली चला रहा होता है और उसके बाद उसकी जो साइकिल है, मोटरसाइकिल जो है, वो एक मोटर कार से टकरा जाती है और उसका एक्सीडेंट हो जाता है। ड्यूरिंग एक्सीडेंट जो है वो ऑन the spot मर जाता है। और यहाँ पे क्या होता है कि वो जब मर जाता है उसकी उसकी बॉडी, डेड बॉडी वहीं पड़ी होती है और बहुत ज़्यादा ब्लड जो है वो गिरा होता है। तो जब वो जो विमेन होती है वो एट मंथ प्रेग्नेंट होती है और वो उस एक्सीडेंट का नॉइज़ सुनती है, उस एक्सीडेंट का जब वो शोर सुनती है और यहाँ पे जब जैसे शोर सुनती है उसको नर्वस शॉक सा होने लगता है। और जब वो वहाँ पे उस प्लेस पे, एग्जैक्ट प्लेस पे जाके देखती है वो विमेन जो होती है वो उससे एक्चुअल प्लेस से पहले दूर होती है। यहाँ पे ये समझना ज़रूरी है कि जब एक्सीडेंट होता है तो वो एक्चुअल प्लेस से दूर होती है, सिर्फ उसका नॉइज़ सुनती है और नॉइज़ सुनने के बाद यहाँ पे जब वो जाती है, जब यहाँ पे वो जाती है तब वहाँ पे वो ब्लड खुद से देखती है और ब्लड खुद से देखने के बाद उसको नर्वस शॉक होता है। उसके बाद उसे हॉस्पिटल ले जाया जाता है और जब वो उसको हॉस्पिटल लेके जाते हैं तो वहाँ पे हॉस्पिटल में क्या होता है, वो एक मंथ प्रेग्नेंट होती है तो उसका जो बच्चा होता है एक महीने पहले ही यहाँ पे डिलीवर करना होता है और जो प्री मेच्योर उसका चाइल्ड है वो बोर्न हो जाता है। तो इस चीज़ से डिसअपॉइंट होके यहाँ पे जो उसका हस्बैंड होते हैं वो यहाँ पे क्लेम करते हैं कंपनसेशन के लिए और कि उसकी वजह से यहाँ पे जो डिसीज्ड होता है, यहाँ पे तो वो मर चुका है, जो जो यहाँ पे डिफेंडेंट है वो मर चुका है, तो उसके हेयर्स जो होते हैं उनके उसके रिगार्डिंग वो करता है। तो सबसे पहले कोर्ट तो ये कहता है कि आप जिसके लिए केस कर रहे हैं, जिसके अगेंस्ट, वो पर्सन तो ऑलरेडी डिसीज्ड हो चुका है, ऑलरेडी मर चुका है। और दूसरी चीज़ यहाँ पे कोर्ट ये कहता है कि जो विमेन थी वो पोटेंशियल डिसीजन नहीं, यहाँ पे पोटेंशियल एरिया में नहीं थी और इसके साथ साथ यहाँ पे वो काफ़ी ज़्यादा दूर थी। और दूसरी चीज़ यहाँ पे कनेक्टिविटी, कनेक्टिविटी जैसे कि यहाँ पे जो एक्सीडेंट हुआ था वो इस विमेन के कोई रिलेटिव या कोई उसके नॉलेज में ऐसा नहीं था कि हाँ मेरे किसी नॉन का या किसी मेरे फैमिली मेम्बर का हुआ है, तो इस ऐसे में यहाँ पे वो काफ़ी ज़्यादा दूर था और यहाँ पे ऐसे केस में इसलिए इसकी कोई लाइबिलिटी नहीं बनती डिसीज पर्सन की। और इस केस में कोर्ट ये डिसीजन सुनाते हैं कि यहाँ पे जो है वो जो नर्वस शॉक के लिए वो लेडी जो है वो कंपनसेशन के लिए एलिजिबल नहीं है। नेक्स्ट केस जो हम करने वाले हैं McLoughlin वर्सेस O'Brian, ये 1982 का केस है और ये केस बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और इसमें जो है क्या है नर्वस शॉक को ही और ज़्यादा एक्सप्लेन किया गया है। इसमें डिफेंडेंट जो है उसकी गलती की वजह से, उसकी नेग्लिजेंस की वजह से जो प्लेंटिफ होती है, प्लेंटिफ लेडी, उसके हस्बैंड और बच्चों का एक्सीडेंट हो जाता है। उसके तीन बच्चे होते हैं और उनमें उसके तीन बच्चों का और उसके हस्बैंड का जब एक्सीडेंट होता है तो उसमें से क्या होता है, एक बच्चे की डेथ हो जाती है और बाकी के जो बच्चे होते हैं और जो हस्बैंड होते हैं उनके बहुत ज़्यादा इंजरी हो जाती है। जिस अब यहाँ पे कुछ चीज़ें ध्यान रखने वाली हैं, जिस वक्त ये एक्सीडेंट होता है वहाँ से वो औरत दो मील दूर होती है। अब यहाँ पे एक चीज़ आप यहाँ पे ध्यान रखिए कि एक्सीडेंट जो है इसकी गलती की वजह से हुआ है। दूसरी चीज़, जब औरत हॉस्पिटल में जाती है वो अपने हस्बैंड को इंजरी के साथ ब्लड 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 होता है, ऐसे सब चीज़ों को मैं देखती है तो उसको बहुत ज़्यादा अंदर से ऐसा होने लगता है और उसके और ज़्यादा नर्वस शॉक उसको तब होता है जब उसको पता चलता है कि उसके एक बच्चा मर गया है। तो यहाँ पे पहले उसको नहीं पता होता उसका एक बच्चा मर गया, लेकिन वहाँ जाते ही जब वो इंजरी में अपने हस्बैंड को देखती है, ब्लड लगा होता है और ये सारा सिनेरियो देखती है और अपने बच्चे की डेथ के बारे में पता चलता है, तो यहाँ पे प्लेंटिफ को नर्वस शॉक होता है। तो इस केस को डिसाइड करते हुए कोर्ट ये कहता है कि इस केस में सबसे पहले तो जैसे यहाँ पे भी विजिबल है कि कंपनसेशन अलाउ किया, कंपनसेशन अलाउ किया, यहाँ पे ये चीज़ मैटर नहीं करेगी कि जिस वक्त एक्सीडेंट हुआ वहाँ से दो मील दूर थी वो वीमेन, बट यहाँ पे ये चीज़ मैटर इससे नहीं करेगी क्योंकि सबसे पहले तो यहाँ पे ये इनके साथ जो फीमेल थी इसका यहाँ पे क्या था, कनेक्टिविटी थी, इसकी फैमिली का जो एक्सीडेंट हुआ था वो एक्सीडेंट यहाँ पे उसके डिफेंडेंट के नेग्लिजेंट की वजह से हुआ था। और यहाँ पे जो वो हॉस्पिटल में जाके सारा सिनेरियो देखती है, उसको अपने एक बच्चे की डेथ के बारे में पता चलता है, तो यहाँ पे वो क्या करती है, जो प्लेंटिफ वीमेन होती है ये सब देखने के बाद उसको तब नर्वस शॉक आता है। तो यहाँ पे कहता है कोर्ट कि अगर यहाँ पे कुछ रिलेशन है, अगर यहाँ पे दोनों के बीच में कनेक्टिविटी है डिफेंडेंट के एक्ट और यहाँ पे प्लेंटिफ के नर्वस शॉक के बीच में, ये कनेक्टिविटी होना ज़रूरी है। और यहाँ पे जो है उस रिस्क के लिमिट में यहाँ पे वो प्लेंटिफ आती है, इसीलिए प्लेंटिफ को यहाँ पे कंपनसेशन जो है वो अलाउड करता है कोर्ट। और जो उस लेडी को साइकाइट्रिक इलनेस होती है उसके लिए भी यहाँ पे उसको ज़िम्मेदार ठहराया जाता है। तो ये नर्वस शॉक से रिलेटेड थ्री केसेस हैं। अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगे तो चैनल को subscribe कीजिए और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके उसे share कीजिए। Thank you.